अगर आप options में trade करते हूँ तो आपके लिए सबसे बड़ा confusion यही है कि मैं nifty में trade करूँ या bank nifty में trade करूँ वेल एक confusion होना बहुत लाजमी है मैं आपको मेरी choice बदाता हूँ मैं specifically trade करता हूँ bank nifty को क्यों bank nifty because bank nifty देता है trending moves either on the upside either on the downside क्योंकि मैं trend trader हूँ मैं ऐसा ही move चाता हूँ कि जब भी banking stocks के लिए कोई अच्छी news आई है तो obviously bank nifty उपर जाएगी और जब भी banking stocks के लिए कोई खराम news आई तो bank nifty नीचे जाएगी लिकि nifty में ऐसा नहीं है क्योंकि nifty के अंदर हर sector का contribution है तो ऐसा हो सकता है nifty metal के लिए कोई अच्छी news आई है लिकि nifty IT के लिए कोई खराम news है तो nifty usually sideways होती है तो अगर आप एक day trader trend trader हो तो आप bank nifty trade करो और अगर आप एक scalper हो जिसे छोटे-छोटे reversals catch करना पसंद है तो आप nifty को trade करिए यह वीडियो को like करिए शेयर करिए और save भी जरूर करिए थैंक्यू सोट